हेलो स्ट्वेंट दिस बीए सेकेट्व क्लासिस प्रिजेंट पैसंदीप स्ट्वेंट्स आज के इस लेक्चर में हम लोग जो अभी हाल में ही दिसेंबर 2018 के जो पेपर हुआ था एंटिय योजी सीनेट जी आरेफ एकजाम हुआ था तो उसके रिगार्जिंग में पेपर वन या पेपर टू जितने भी सब्जेट्स हैं उनके उपर जो सेशन्स है वो लेना स्टार्ट कर रहे हैं तो अभी आज हम लोग डेटा इंट्रप्रटेशन के टॉपिक को लेते हैं और यह जो आज हम जो डिसकुशन करने जा रहे हैं दिसेंबर 2018 के अंदर जो पेपर आया थ अप्लिकेशन में रिसेंटिस की पोस्ट पर में वर्क कर चुका हूँ राइट नाउ हम वर्किंग एजुकेटर इन बीएसाइ अकडिमी तो जैसा कि मैंने आपको बताया है आज हम जो टॉपिक लेने जा रहे हैं डिटा इंट्रपिटेशन के टॉपिक को लेंगे और हम द आस दिन में एक्जाम हुआ था हर देमें दो-दो सेशन हुए थे तो आपके पास प्रैक्डिस के लिए और आपके पास प्रैक्टिस के लिए अलमोस्ट अंगात लुए 10 mi पेपर है हर कोशिन पेपर में 50-50 कोशन है तो हमारे पास कितने कोशिन पेपर कोशन हो गए यानि 500 कोशन हो गए तो अगर आप इनका भी प्रेक्टिस कर लेते हैं अपने एक्जाम के पॉइंट आव्यू से तो बहुत आपके लिए सही रहेगा अभी मार्च फस्ट मार्च से इसका जो application form है वो start हो जागा फिलोना तो आप उसको भी फिल कर दीजेगा तो December 2018 के जो पेपर आये थे उनको हम पहले solve कर रहे हैं आज को टॉपिक है डेटा इंटर्पिटेशन का टॉपिक है और याद रखिएगा कि काफी सारे स्ट्वेंट्स रहे हैं मुझे बोला से किस अगर आपको कोई अलग सी कोई question paper solve कराना है या फिर आपको अपने exam में जो paper question paper आया था आपके पास लगता है कि आपको उसका solution नहीं है तो आप मुझे मेरे email id पर send कर सकते हैं मेरा email id आपको video की description में मिल जाएगा otherwise मैं आपको लिख देता हूँ कि मेरा email id है वो है sendeep2006itm at gmail.com यानि sendeep मैं लिख देता हूँ यह अपर okay तो sendeep2006itm at gmail.com या तो आप यहां से लिख लीजिएगा या फिर video के description में मैंने mention कर रहा है अपने email id तो आपको अगर लगता है कि आपके paper में जो आपका जो question paper आया था वो solution आपसे नहीं हो पा रहा है तो आप मुझे भेज दी जगा I will definitely solve all these questions for you okay तो चलिए एक एक करके question discuss करते हैं तो आज जो है data into presentation का पहला part है क्योंकि इसमें पहला part मतला हम पहला question paper इसको discuss कर रहे है और यह अपके sitting में आया है यह तो मैंने नहीं लिखा कि इस देको आया था but it is a part of DI first part okay तो यह हमारा question है तो we have the question मैं आपको पहले table पढ़ देता हूं जो question है consider the following two table अब यह two table कौन से यह next slide पर मिलेगा आपको तो दो table 1 and table 2 in which table 1 show that the percentage of students who joined and successfully completed a PSD program okay तो PSD program जो है उन्होंने students ने apply किया है table A के अंदर table 1 और table 2 में तो यहां पर data दे राखा है A to G यानि हमारे पास seven universities का data है and table 2nd show that the number of foreign PSD student enroll in the university C यानि university C के अंदर जो foreign student है foreign student जो PSD जो कर रहे हैं उनका data दे राखा है और these percentages have been round off to the nearest whole number okay there are total number of 855 PSD student in the university C तीकिए अब यह data जो है हमें question को solve करने में हमारी help करेगा तो C के अंदर जो C university है उसमें जो total student है उनकी जो संक्या है वो 855 है और यह total of 5700 students successfully completed their PhD program from all the seven universities together okay now on the basis of this data we have the question तो हमारे पास यहार पर दो data है जो main है एक तो university C के अंदर 155 student है और total number of student जो है वो 5700 students है जिनोंने अपना PhD program complete कर लिया है तो मैं next slide पर देखते हैं तो हमारे पास यह data यह वाला है तो देखिए student university wise तो यह student हो जाएंगे हमारे यह जो question paper है अब इसको solve करने में मैं थोड़ा time लूँगा है more than maybe 15-20 minutes चला जाए बट आपको यह question paper जो है आपके exam के अंदर hardly 7-8 minutes में करना है तो कैसे करना है मैं आपको इसको बताऊँगा आपको पूरा complete तो देखिए काफी सारे students को data interpretation में खास तोर से non-technical background के जो students होते हैं उनको काफी problem होती है तो उनको ध्यान में लगते हो मैंने data है उसको बहुत अच्छी तरह आपको कोशिश करी है कि इसको मैं explain कर सकूँ जैस अब देखिए university C के अंदर 855 students है जो कि enroll किया था अब देखिए C के अंदर ऐज़ा percentage वाई देखें तो केवल 10% लोग है तो 10% is equals to कितना 855 अब हमारी universities के अंदर total students कितने होंगे 100 students होंगे 100% students होंगे 100% students का मतलब है कि हमारे पास जो total students है उनका कितना number हो जाएगा 1550 ठीक है तो 1550 students ने enroll किया था 7 universities में जिन में से केवल 5007 students जो है अपना PSG को complete कर पाए ठीक है तो इतने students ने enroll किया था और successfully जिन लोगोंने PSG complete किया उन लोगों की संक्या है 5700 तो ये 22% किसका है 22% है total students का जिन्नोंने enroll किया था कितना हो गया ये हो जाएगा 1550 का 22% उसी तरह से university A के अंदर जिन लोगोंने अपना PSG complete करा है success only उन लोगी की संक्या कितनी है 18% है तो 18% किसका 18% है 5700 तो उसी तरह से आप देखेंगे जितने students से enroll किया है उन में से कुछ जो हो सकता है उन्होंना अभी तापना PSG complete नहीं किया है उनकी जो number है वो कम है तो इस में से एक question मैं आपको solve करने के लिए दूँगा पांच question आयते तो चार questions को मैं आपके लिए solve करूँगा एक question आप खुद solve करेंगे अब देखिए second table में university C के अंदर जो total value है हमारी 855 है sorry 855 है ठीक है अब इस 55 के अंदर 855 में university C के अंदर total foreigner students है जैसे American students है Australian students है African students है European है तो उनमें जो total values है उनकी 65 है 46 है 25 है और 35 बाकी जो students है वो सारे के सारे Indian है तो these are number of PhD students in the university C तो एक गेटा में students यूनिवरस्टी वाइस दे रखे हैं दूसरे में foreign PhD students in university C दे रखे हैं ओके चलिए अब हम एक करके इन तो solve करेंगे table हमारे पास है तो अब देखिए पहला question हमारे पास है what is the ratio of the students who successfully completed the PSG program देखो रेशो वो successfully completed the PSG program to the student who joined in the university G यानी G के अंदर जितने students ने pass हुए है यानी pass and enroll उनका ratio हमको निकालना है याद रखेगा हमको उनका ratio निकालना है तो सकसे पहले यूनिवरस्टी जी में यूनिवरस्टी जो हमारी जी है उसमें कितने लोग है तो ट्वाइल परसंट लोगों ने successfully complete करा है और 16 students ने 16% student ने enroll किया है याद रखेगा तो यह जो value है यह 12% किसका है यह 5700 का है यह 16% किसका है यह 855 का है 8555 का है याद रखेगा क्योंकि यह value जो हो given नहीं थी वो मैंने खुद calculate करके आपको बताया है तो यह calculate क्योंकि second 10% था जो कि 855 था तो पास student कितने है तो पास student जोंगे 12% होगा किसका 12% होगा 12% होगा 12% होगा 12 divided by 100 5700 ठीक है तो इस ratio को आप calculate करिए यह हाँ देखें बहुत से student क्या गोलेंगे 12 by 3 है जैसे 12 यहाँ पर आ गया 16 12 आ जाएगा यहाँ पर 16 हो जाएगा तो हमारा answer जो है तो 3 by 4 आ जाएगा तो 3 by 4 भी option है जो की गलत है इस not a correct answer तो काफी सारे ऐसे option आपको दिये जाएगी आपके paper में जो आप calculate करने में आप कहीं नगी problem create करेंगा आपके लिए तो आप इसको आसानी से calculate कर सकते हैं इसको आप calculate करेंगे तो आपका जो answer है वो आपका answer आजाएगा 1 is to 2, okay, answer आपका आएगा 1 is to 2, आप सको solve करिएगा और आपको पता पढ़ जाएगा इसका correct answer क्या है, वैसे मैंने आपका सामने रखा हुआ है लिखा हुआ है, और इसको आप चाहें तो इसको calculate करके देख सकते हैं, तो यहाँ पर 4 से करेंगा, तो 3 by 4 आजाएगा, यहाँ पर 3 by 4 यहाँ पर हो जाएगा, और जब से 3 से multiply करेंगे, 57 को और 4 को इससे करेंगे, multiply 855 को, तो यह almost twice हो जाएगी, otherwise इसको आप 5 से cancel कर सकते हैं, 5 से cancel करेंगे तो अब यह जो answer है हमारा almost same है यहाँ पर 2 0 नहीं कटेगा, A 0 कटेगा, ठीक है क्योंकि 1 0 से 1 0 cancel हो गया, तो answer जो है हमारा correct answer 1 is to 2 है, so please mark A as a correct answer, A जो है हमारा correct answer, मैं लिख देता हूँ यहाँ पर A is a correct answer, ओके so first question हो गया, next question देखते हैं, now what percentage of student in the university C is that of foreign student अब देखिए, C के अंदर जो total student थे और foreign student है, उनकी हमें value बतानी है तो value बतानी है, मतलब यह है कि हमको बताना है कि total students ने कितना enroll किया है, जो foreigner है तो अब foreigner कितने है देखिए foreigner के अब बात की जाए, तो एक American है, 65 है Australian है, African है, European है तो आप इनको total calculate कर लिजिए अब total calculate करेंगे, तो आपका जो आएगा answer, 1 यहाँ पर आ जाएगा then we have, okay so I'm calculating for you for you people, 6, 4, 10, 10 and this is the 70 okay now, तो 171 तो out of 855 171 जो students है, वो हमारे foreigner है, अब देखिए, इसको calculate करने का तरीका सबसे अच्छा ही है, अगर यह 100% है if 100% is equals to 155 तो इसका 10% कितना होगा 10% हो जाएगा approximate equals to, approximately नहीं इतना हो जाएगा, इसको 10 से डिवाइट करेंगे तो 85.5 हो जाएगा, ठीक है अब यह जो value है, it is greater than 85 से जादा है तो देखिए, अगर इसको आप twice करेंगे 20% कितना हो जाएगा 20% is equals to आजाएगा इसको आप 2 से multiply करेंगे हापर और यहाँ से 2 से multiply करेंगे तो it is equals to 171 जो की 171 के बराबर है तो यानि 20% is equals to 171 तो correct answer तो मैंने बता दिया आपको 20% जो है, आपका correct answer है आप चाहें तो ऐसे कर सकते है otherwise आप चाहें तो 171 का out of इस तरह से करेंगे तो भी answer ऐसे ही आएगा बट इस तरह से आप calculate करेंगे तो आपको थोड़ा सा जब faculty हो सकता है आपको cancel करना पड़ेगा तो अगर आप इसको इस तरह से method से करेंगे तो यह आपको easy पड़ेगा तो किसी भी value का जैसा कि मैंने आपको data interpretation के पहले topics में बताया था किसी भी value का 10% निकाल कर उसको आसानी से calculate करके आपको जो भी value निकालनी है आप आसानी से calculate कर सकते है आपको data interpretation के जो topic है उसमें आपको दिख जाएगा जो मैंने पहले पढ़ाया था तो इसका जो correct answer है 20% है तो 20% correct answer आजाएगा next question है the number of students who completed a PhD program from the university A and D together A and D together exceeds the number of students who joined the university E and C together now A and D में जिल लोगों ने अपना PhD program complete किया है तो A and D तो A की value कितनी है 18% और D की value कितनी है 16% जाद रखेगा जिल लोगों ने अपना PSG program complete किया है ठीक है तो 18% और 16% किसका 16% और 18% 5700 का याद रखेगा तो ये जो students है वो कितने जादा है C और E के मुकाबले तो C कहा है C ये है जिनोंने enroll किया था PSG program के लिए तो C और E कितना बनता है ये दोनों मिलके बनता है 10 and 8 वाट इस दा value इस दा 18% तो ये हो जाएगा हमारा 18% और ये value हो जाएगी हमारी 18 प्लस 16 ये हो जाएगी हमारी 34% कितना हो जाएगा 34% तो 34% किसका 5700 का 18% किसका 8550 का 8550 का तो आप दोनों value को calculate करिए तो दोनों value को आप calculate करेंगे अगर आप तो देखिए आप चाहे तो आप 10 10% करके कर सकते हैं अदरवाइस मैं इसको पूरी की पूरी equation लिख देता हूँ 34% of 5700 जो भी value आएगी minus minus 18% of 18% of 8550 तो यहाँ पर जो भी difference होगा यहाँ पर जो भी difference होगा वो इसका correct answer होगा अब दीखिए अगर आप इसको calculate करेंगे दोनों को calculate करने के लिए बैठेंगे तो इसका जो यह जो answer है यानि left hand side में जो आएगा 34% जो आएगा इस इक्वल स्टू 1938 यह calculate मैंने किया हुआ पहले तो 1938 और यह जो आएगा यह आजागा 1539 यह मैंने पहले calculate किया हुआ है 1938 और 1539 तो यह जो answer आएगा यह हमारा answer आजाएगा 399 ओके तो correct answer जो है वो A है correct answer क्या है A is the correct answer next question in case there are 21 African students in university E then approximately what is their percentage in that university अगर E के अंदर 21 African students है तो percentage wise वो कितना है तो पहले दिखते है E के अंदर कितनी value है तो देखिए E में 1% है 1% किसका 1% of 1% of 8550 का तो 10% हमें निकाला हुआ था 10% जो था हमारी value जो थी वो किसके बराबर थी it is equals to 855 के अब है हमें 1% निकालना है तो 1% निकालना है तो इसको अगर आप इसको 1% आप निकालेंगे यहा से तो आपको यहा से इस पेसे 171 को माइनस कर दीजे तो आपका 8% जो आएगा approximately हमारा जो आजाएगा यह आजाएगा 684 ठीक है तो आप असली से निकाल सकते है क्योंकि 8% of 8550 का 10% जो कि given है C की बराबर है तो C जो है 10% है 10% is equals to 855 तो 8% कितना हो जाएगा 8% हो जाएगा 684 684 तो अब देखिए 21 जो है वो अफ्रीकन इस्टुएंट है तो 21 जो है वो 684 का कितना परसेंट है कितना परसेंट है तो देखिए अगर आप देखे अगर आप इसको इस value को 684 को इस समय अगर आप 100% मानते है तो मेरा 10% कितना हो जाएगा 10% मेरा हो जाएगा 68.4 ठीक है अब चाहे तो 1% निकाल लीजिए 1% कितना हो जाएगा 6.84 अब देखिए हमें कितना निकालना है 21 निकालना है 21 जो है 6.84 का 3 ताइमस है आप इसको multiply भी करेंगे तो यह आजाएगा तो यह आजाएगा approximately 20.52 तो यह आजाएगा तो इस approximately 21 के बराबर हो जाएगा तो यह value जो है आपने 3 से multiply किया है तो 1% को 3 से multiply करेंगे तो कतना आजाएगा 3% तो correct answer कितना है हमारा D जो है वो हमारा correct answer है तो D जो है correct है अब देखिए यह question जो है वो आप करेंगे और मुझे comment section में इसका answer लिखके बताएगे कि जो correct answer क्या है तो यह university F में जादा है B में जादा है E में जादा है C में जादा है as a percentage wise देखिए percentage wise मतलब इस तरह से calculate करना है कि आपको सबसे पहले जैसे university F का example लेते है तो F में 12% जो है total enrolled students है तो 12% किसका 1500 का किसका 1550 का तो 12% कैसे निकालेंगे तो 10% जो था वो किसके बराबर था वो आजाएगा हमारा 855 के बराबर था ठीक है अब आपको उसमें 12% निकालना है 12% जो आएगा उसमें आप 171 को add कर दीजिए आजाएगा यह आजाएगा करीबन 6 2 then 1026 ठीक है तो 12% जो है वो 1026 है अब जो total जो students ने successfully complete किया है वो 15% है तो 15% of what किसका 5700 का तो यह भी calculate कर लेंगे तो आप देखिए इसमें आपको calculate निकालना है तो यहाँ पर एक value आएगी आप value को calculate करेंगे जैसे मैं इसको बता देता हूँ आपको तो 570 आजाएगा और 570 का जो अगर आप half करेंगे तो इसमें आप add कर दीजिएगा 10% यह आजाएगा इस value is जो है वो 280 के 270 यस 275 आजाएगे ठीक है 275 आजाएगा यहाँ पर ठीक है ठीक है सॉरी 275 आजाएगा यहाँ पर 285 आजाएगा यहाँ पर इन दोरों को add करेंगे तो यह जो value आएगी whatever the value आप इसको 1026 में percentage निकाल देंगे तो सबसे पहले मुझे आप इसका जो answer है वो मुझे बताएगे कि किस university में as a percentage wise सबसे जादा student है ठीक है इस question में calculation करने में आपको थोड़ी सी lengthy होगा होगा आपको तोड़ा time लगेगा but क्या करें question paper में question आया था तो आप question को solve करेंगे comment section में इसका answer लिखके मुझे बताएगे कि इसका answer जो है वो क्या है तो मैंने almost ये 5 question जो थे आपके लिए solve किये तो student जैसा कि मैंने आपको पहले बताएथा कि जो हमारा BSI Academy पर इस साल का June 2019 के student के लिए जो हमारा complete package है वो निकला हुआ है आप चाहे तो उसका registration करा सकते हैं उसके लिए query के लिए आपको जो वाक्षप नमबर जो आपको left inside की जो आपकी screen पे है वहाँ पे आप हमसे पूछ सकते हैं तो उसमें जो courses है कौन कौन से हैं सबसे पहले तुम आपको बता दू पेपर वन का course है computer science का course है demo lecture से आप उनको demo lectures को देख सकते है library and information science के जो lectures है उनको भी देख सकते है management है, economics है, commerce है अभी कुछ वज़े से library and information science, management, economics, commerce के हमारे जो subjects है उनको हमने थोड़ा समय के लिए इसको remove कर दिया है तो ये अगले week से इसका start हो जाएगा अगले week से टोटल जो पूरे courses है पूरे full float होंगे बट इस्टिल computer science पेपर वन के जो courses है वो still available है तो आप जा के उनको देख सकते हैं और उनका जो courses है हमारी website पे www.bsi.in website है आपको वीडियो के description में इसके बारे में पूरी information मिल जाएगी तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि paper 1 जो था हमारा उसके अंदर 10 topics थे इन 10 topics के उपर हमने जैसे आज जो है data interpretation question को solve कराया ऐसी है बाकी जो topic है जो 10 subjects है उनको मैं की करके आपको solve कराया और जो हमारे latest pattern के according जो complete syllabus है वो हमने upload कर दी है अब इसमें आपको क्या-क्या provide किया जाएगा इसमें 350 से जादा video lessons है previous years के सारे जितने question paper उनके solutions available है theory lectures available है practice sets है PDF है और यह सारे के सारे जो है आपको हमारा जो web portal उस पर create आपको मिल जाएगा teach-up-tute, research-tute, comprehension, communication इस सारे जो paper उनके topic है intent topics को हम complete करेंगे अपने पूरे के पूरे syllabus में तो यह पूरा complete syllabus बना हुआ है और इसके अंदर जो है March से, March के first week या second week से मैं जो live sessions जो है वो लूँगा जो student इसके अंदर इंडोल करेंगे तो उनके लिए जो live sessions में daily जो हमारे जो live sessions होगा उनके लिए available होगा तो students registration start है आप जाके इनके registration करा सकते हैं हमारी website पर जाके हैं तो students आज क्या session है वो यहाँ पर इसको end करते हैं थोड़ा lengthy हो गया काफी सारे students यह बोलेंगे कि sir 10 minutes का question आता है आपने तरह lengthy बनाया बट देखिए काफी सारी information थी वो मैंने आपको solve करके बताई क्योंकि उनको अगर मैं मैं solve करता इस question paper को तो असानी से 6-7 minutes में मैं इसको आराम से कर लेता तो ऐसा नहीं कि मैं ही कर पाँगो बहुत सारे students ऐसे हैं आप में से जो मुझसे भी जल्दी कर सकते हैं तो अगर आपको यह सारे के सारे आपका जो data इंट पर टेखिए जो question paper है आपको 7-8 minutes में हमेशा solve करना तो आज का session यहाँ पर end करते हैं और किसी भी तरह की query है आप हमारे content number पर जाकर हमसे पूछ सकते हैं और किसी भी तरह की regarding किसी भी तरह की information या फिर आपको कोई question paper solve कराना है या फिर आपको कोई topic को समझने में मुश्किल हो रही है तो आप हमसे contact कर सकते हैं So students, I will meet you again in the next lecture Thank you